नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे चैनल NJ hindi पर। दोस्तों, आपको पता रहेगा आज के दौर में पेट्रोल के बजाय इलेक्ट्रिक वाहनों का सबसे ज्यादा क्रेज है। भारत में पिछले कई दिनों से सबसे ज्यादा इलेक्ट्रिक स्कूटर्स और बाइक्स लॉन्च हो रहे हैं और लोग भी इन टू व्हीलर को सबसे ज्यादा पसंद भी कर रहे हैं। और सबसे अच्छी खबर यह है कि आने वाले नए साल में कई और भी इलेक्ट्रिक स्कूटर भी लॉन्च हो रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, 2022 के शुरुआती दिनों में ही आपके लिए नए स्टाइलिश इलेक्ट्रिक स्कूटर तहलका मचाने आ रहे हैं, जिनके बारे में जानकर आप भी इन स्कूटर्स को खरीदे बिना नहीं रह पाएंगे, ये तो पक्का है। तो मेरे भाई, वीडियो को अभी से एक लाइक कर दीजिए, साथ ही हमारे चैनल NJ hindi को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। जानकारी के लिए बता दें कि हाल के दौर में इलेक्ट्रिक वाहनों की डिमांड सबसे ज्यादा बढ़ी हुई है। स्कूल जाना हो या ऑफिस, सबके लिए अब इलेक्ट्रिक टू व्हीलर को सबसे पहले विकल्प के तौर पर देखा जाता है। और अब 2022 में होंडा, पियाजियो और टीवीएस मोटर्स अपने नए रेट्रो लुक वाले इलेक्ट्रिक स्कूटर को लॉन्च करने की तैयारियों में है। तो चलिए फिर हम इन स्कूटर्स के बारे में डिटेल्स में आपको बताते हैं। बात करें 2022 में लॉन्च होने वाले पहले इलेक्ट्रिक स्कूटर की, तो ये है होंडा PCX इलेक्ट्रिक। होंडा का नया PCX इलेक्ट्रिक स्कूटर 2022 के शुरुआती दिनों में भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगा। हाल ही में एक टीजर वीडियो में PCX इलेक्ट्रिक स्कूटर काफी बोल्ड और स्टाइलिश लग रहा है। बैटरी रेंज की बात करें तो upcoming Honda PCX electric scooter में 50.4 वोल्ट की लिथियम आयन बैटरी का पैक दिया गया है, जो कि 4.2 किलोवाट की मोटर के साथ आता है। इस स्कूटर में दी गई बैटरी को आप डायरेक्ट चार्जर की मदद से चार्ज कर सकते हैं। होंडा PCX का डिजाइन काफी अग्रेसिव है। साफ सुथरी लाइंस और ट्विन पॉड हेडलैम्प्स के अलावा बड़ा सा विंड स्क्रीन दिया जाएगा, जिससे स्कूटर का लुक एक मैक्सी स्कूटर जैसा दिखेगा। स्कूटर के साथ split floor board, black alloy wheel, वहीं स्कूटर के अगले हिस्से में टेलीस्कोपिक फोर्क और पिछले हिस्से में ट्विन शॉकर्स, डिस्क ब्रेक और सिंगल चैनल एबीएस इस स्कूटर में दिया जाएगा। माइलेज रेंज की बात करें तो upcoming Honda PCX electric scooter को एक बार फुल चार्ज कर लेने पर आप 100 किलोमीटर तक का सफर आराम से तय कर सकते हैं। कीमत की बात करें तो upcoming Honda PCX electric scooter को कंपनी नब्बे हजार रुपए से कम की कीमत में लॉन्च करेगी। बात करें नए साल में लॉन्च होने वाले दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर की, तो यह है पियाजियो का वन इलेक्ट्रिक स्कूटर। जानकारी के लिए बता दें कि भारतीय बाजार में पियाजियो के बहुत सारे स्कूटर धूमधाम से बिक रहे हैं। आने वाला Piaggio one इलेक्ट्रिक स्कूटर company का पहला इलेक्ट्रिक स्कूटर होने वाला है। बैटरी रेंज की बात करें तो upcoming Piaggio one electric scooter में कंपनी 1.2 किलोवाट की क्षमता की लिथियम आयन बैटरी देने वाली है और इसकी मोटर्स 1.6 बीएचपी की पावर जनरेट करेगी। पियाजियो का ये स्कूटर दो वेरिएंट्स में लॉन्च होगा, जिसमें वन और एक्टिव शामिल होगा। जानकारी के लिए बता दूं कि upcoming Piaggio one electric scooter की सीट की ऊंचाई काफी हद तक कम होगी। कंपनी ने सीट की ऊंचाई को 770 मिलीमीटर तक रखा है, जिससे छोटे कद वाले लोग भी आराम से बैठ सकते हैं।
इसके अलावा स्कूटर में हाइड्रोलिक सस्पेंशन, दोनों पहियों में डिस्क ब्रेक और ट्यूबलेस टायर्स का विकल्प इस स्कूटर में मिलने वाला है। पियाजियो का ये नया इलेक्ट्रिक स्कूटर कई सारे नए टेक्नोलॉजी फीचर्स से लोडेड होने वाला है। हाँ हाँ ये एकदम सच है। Piaggio one electric scooter features और लुक्स के मामले में ओला और सिंपल वन इलेक्ट्रिक स्कूटर को कड़ी टक्कर देगा। स्कूटर के लॉन्चिंग की बात करें तो upcoming Piaggio one electric scooter को कंपनी 2022 के शुरुआती महीनों में लॉन्च कर देगी। रही बात कीमत की तो बता दें कि upcoming Piaggio one electric scooter को कंपनी सत्तर हजार रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च कर सकती है। बात करें 2022 में लॉन्च होने वाले तीसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर की तो यह है TVS Crayon electric. TVS Motors भारतीय बाजार में अपने टू व्हीलर की बिक्री में देश की सबसे बड़ी वाहन निर्माता कंपनी है। टीवीएस के वाहनों को देश की आम जनता सबसे ज्यादा पसंद करती है और नए साल में टीवीएस अपने दूसरे इलेक्ट्रिक स्कूटर क्रेयॉन को लॉन्च करने वाली है। बैटरी रेंज की बात करें तो upcoming TVS Crayon electric scooter में आपको 12 किलोवाट की एडवांस लिथियम आयन बैटरी का पैक दिया गया है, जो कि इलेक्ट्रिक मोटर से पावर जनरेट करता है। इस स्कूटर को फास्ट चार्ज करने के लिए फास्ट चार्जिंग का विकल्प भी मिलेगा। फास्ट चार्जिंग आउटलेट्स के जरिए इस स्कूटर की बैटरी को सिर्फ एक घंटे में 80% तक चार्ज किया जा सकता है और एक बार फुल चार्ज होने पर TVS Crayon electric scooter 120 kilometre तक की दूरी तय करेगा। वहीं इस स्कूटर की टॉप स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा है। और सबसे खास बात यह है कि TVS Crayon electric scooter में फीचर्स भी कई सारे मिलने वाले हैं। इसमें नया smartphone charger, TFT screen, park assist, regenerative braking, riding modes, geo fencing और एंटी थेफ्ट सिस्टम जैसे फीचर्स से लोडेड होगा टीवीएस का नया इलेक्ट्रिक स्कूटर। कीमत की बात करें तो upcoming TVS Crayon electric scooter को कंपनी नब्बे हजार रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च करेगी। बात करें 2022 में लॉन्च होने वाले चौथे इलेक्ट्रिक स्कूटर की तो ये है सुपर सोको सीपीएक्स इलेक्ट्रिक। सुपर सोको के इलेक्ट्रिक स्कूटर दुनिया भर में बिक्री के मामले में धमाल मचा रहे हैं और अब सुपर सोको का नया इलेक्ट्रिक स्कूटर सीपीएक्स भी तहलका मचाने आ रहा है। बैटरी रेंज की बात करें तो upcoming Super Soco CPX electric scooter में 16 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी का पैक दिया गया है, जिसे फुल चार्ज होने में चार घंटे का समय लगता है और एक बार फुल चार्ज होने पर सीपीएक्स इलेक्ट्रिक स्कूटर 160 किलोमीटर तक की ड्राइविंग रेंज देता है। वहीं इस स्कूटर की टॉप स्पीड पचानवे किलोमीटर प्रति घंटा है। कीमत की अगर हम बात करें तो upcoming Super Soco CPX electric scooter को कंपनी एक लाख दस हजार रुपए की शुरुआती कीमत में लॉन्च कर सकती है। अब आप हमें बताइए कि आपको हमारी लिस्ट में बताई जाने वाले चार इलेक्ट्रिक स्कूटर के बारे में जानकर अच्छा लगा। अगर हाँ तो फिर आज से ही प्लान बना लीजिए इन अपकमिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर्स के लिए। साथ ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। धन्यवाद।